वर्तमान में कोरोना संक्रमण महामारी के चलते हर आम नागरिक परेशान है। महामारी के बढ़ते कदमों को देखते हुए अब 18 वर्ष से अधिक उम्र वाले युवक युवतियों को भी वैक्सीनेशन किया जा रहा है। इसी के चलते 18 वर्ष से अधिक उम्र वाले को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही वैक्सीनेशन किया जाएगा। लेकिन ग्रामीण क्षेत्र की तुलना में शहरी क्षेत्र के युवक युवतियों में अधिक उत्साह देखा जा रहा है। गुरुवार के दिन बागली मुख्यालय पर आरंभ हुए 18+ वैक्सीनेशन में देखने को मिला है, जहां पर पहले दिन 100 वैक्सीनेशन का टारगेट दिया गया था, जिसमें भी अधिकतर शहरी क्षेत्र इंदौर जिले के युवक युवतियों ने बागली आकर वैक्सीनेशन कराया है। उत्कृष्ट विद्यालय बागली को वैक्सीनेशन सेंटर बनाया गया है। साथ ही 45 वर्ष से अधिक उम्र वाले का भी वैक्सीनेशन भी किया जा रहा है। गुरुवार के दिन 45+ उम्र वाले 54 वैक्सीनेशन किया गया, लेकिन वैक्सीन खत्म हो जाने के कारण कई महिला पुरुषों को निराश होकर वापस लौटना पड़ा। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।